Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत-बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं इंपॉर्टेंट battles. इस टॉपिक का टोटल 50 प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है और आपको कमेंट करके बताना है कि इस 50 क्वेश्चन में आपका कितना स्कोर आया है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि 1191 में मोहम्मद गोरी को एक डैश शासक ने हराया था। तो किसने जो है मोहम्मद गोरी को 1191 में हराया था? तो आप कहेंगे Prithviraj Chauhan. Okay, first battle of Tarain कब हुआ था? फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन हुआ था 1191 में, जिसमें पृथ्वीराज चौहान ने जो है मोहम्मद गोरी को बुरी तरीके से हरा दिया था। ओके, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस भारतीय शासक को महमूद गजनी ने वर्ष 1000 ईस्वी में अपने पहले हमले में पराजित किया था? तो किसने जो है मतलब किसको हराया था महमूद गजनी ने? तो आप कहेंगे जयपाल को। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहम्मद गोरी का पहला आक्रमण कब हुआ था? जब उसने मुल्तान पर आक्रमण किया था। The first invasion of Muhammad Ghori was in dash when he attacked Multan. तो आप कहेंगे 1175 AD। नेक्स्ट है, the second battle of Tarain was fought in the year. तो तराइन की दूसरी लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई थी? तो आपने देखा पहली जो तराइन की युद्ध हुई थी वो 1191 में हुई थी, दूसरी तराइन की युद्ध जो है वो 1192 में हुई थी। ओके, तो जो पहला जो बैटल हुआ था तराइन का उसमें मोहम्मद गोरी की हार हुई, लेकिन दूसरा जो बैटल हुआ तराइन का उसमें मोहम्मद गोरी की जीत हुई और पृथ्वीराज चौहान की हार। नेक्स्ट है, रानी नायकी देवी को उस महिला के रूप में याद किया जाता है जिसने 1178 ईस्वी में डैश को हराया था। तो ये जो क्वीन नायकी देवी हैं ये किसको हराई थी? तो आप कहेंगे मोहम्मद गोरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लासी के युद्ध के समय मुगल बादशाह कौन था? प्लासी के युद्ध के समय मुगल बादशाह कौन था? तो वो था आलमगीर सेकेंड। ओके, और प्लासी की युद्ध कब हुई थी? 23 जून 1757 को हुई थी प्लासी की युद्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानीपत की पहली लड़ाई किस वर्ष में लड़ी गई थी? First battle of Panipat was fought in the year. तो आप कहेंगे 1526 में हुई थी, जिसमें बाबर ने किसको हराया था? इब्राहिम लोदी को हराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबर और राणा संगा के नेतृत्व वाली राजपूत सेना के बीच खानवा का युद्ध किस वर्ष हुआ था? तो बैटल ऑफ खानवा कब हुआ था? ये हुआ था 1527 में।
नेक्स्ट है कन्नौज का युद्ध कब लड़ा गया था? बैटल ऑफ कन्नौज कब हुआ था? तो ये 1540 में हुआ था, शेर शाह सूरी और हुमायूं के बीच में, जिसमें हुमायूं की हार हुई थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है बैटल ऑफ चौसा हुमायूं और शेर शाह के बीच हुई थी 26 जून डैश कब हुई थी, किस वर्ष? 1539 को हुई थी। 26 जून 1539 को चौसा की लड़ाई हुमायूं और शेर शाह सूरी के बीच हुई थी। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन छत्रपति शिवाजी द्वारा प्रतापगढ़ के युद्ध में मारा गया था? तो कौन छत्रपति शिवाजी द्वारा प्रतापगढ़ के युद्ध में मारा गया था? तो अफजल खान मारा गया था। ठीक है, बैटल ऑफ प्रतापगढ़ कब लड़ा गया था? तो 10 नवंबर 1659 को यह बैटल हुआ था। तो याद रखेंगे बैटल ऑफ प्रतापगढ़ कब हुआ? तो 1659 में हुआ था। नेक्स्ट है हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप ने किस सम्राट की सेना से युद्ध किया था? बैटल ऑफ हल्दी घाटी जो है जिसमें महाराणा प्रताप और किसकी सेना थी? अकबर की सेना थी। ओके, बैटल ऑफ हल्दी घाटी कब लड़ा गया? तो 18 जून 1576 को। नेक्स्ट है मराठा साम्राज्य और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष सालबाई की संधि पर हस्ताक्षर किए? तो ट्रीटी ऑफ सालबाई जो है वो कब हुआ था? ये हुआ था 1782 में। तो याद रखना है आपको, मराठा और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा जो ये ट्रीट हुआ, ट्रीटी हुआ था, ट्रीटी ऑफ सालबाई, ये कब हुआ था? 17 मई 1782 को। नेक्स्ट है पानीपत की तीसरी लड़ाई ये कब हुई थी, किस वर्ष हुई थी पानीपत की तीसरी लड़ाई? तो आप कहेंगे 14 जनवरी 1761 को हुई थी third battle of Panipat. Next है मैसूर साम्राज्य और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच द्वितीय आंग्लो मैसूर युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? सेकेंड एंग्लो मैसूर वार कब हुआ था? 1780 से लेकर 1784 होगा यहाँ पर राइट आंसर। नेक्स्ट है गोवा का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? बैटल ऑफ गोवा कब लड़ा गया था? तो आपको याद रखना है 1510 में बैटल ऑफ गोवा हुआ था। नेक्स्ट है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने डैश में पुर्तगालियों को हराया। ठीक है, तो किस लड़ाई में हराया था? तो आप क्या कहेंगे? बैटल ऑफ सुवली कहेंगे। ओके, तो ये जो सुवली की लड़ाई जो थी वो कब हुई थी? 1612 में हुआ था। ओके, नेक्स्ट है टीपू सुल्तान और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने वर्ष डैश में मैंगलोर की संधि पर हस्ताक्षर किए। Tipu Sultan and British East India Company signed the Treaty of Mangalore in which year? तो आप कहेंगे 1784 में ये ट्रीटी हुआ था।
नेक्स्ट है बैटल ऑफ तुकारोई, ये कब हुआ था? When was the battle of Tukaroi fought? तो आप कहेंगे 3 मार्च 1575 को ये हुआ था तुकारोई का युद्ध। नेक्स्ट है सगौली की संधि पर अंग्रेजों और डैश के बीच हस्ताक्षर किए गए थे। ट्रीटी ऑफ सगौली जो है ये किसके किसके बीच हुआ था? तो ब्रिटिश एंड द गोरखास के बीच में हुआ था। ओके, नेक्स्ट है 1739 में करनाल की लड़ाई नादिर शाह और निम्नलिखित में से किसके बीच लड़ी गई थी? 1739 में करनाल की लड़ाई नादिर शाह और मोहम्मद शाह के बीच लड़ी गई थी। नेक्स्ट है प्लासी का युद्ध डैश के बीच लड़ा गया था। किसके बीच लड़ा गया था? तो आप क्या कहेंगे? सिराजुद्दौला और ब्रिटिश आर्मी के बीच हुआ था ये 23 जून 1757 को। नेक्स्ट है अली नगर की संधि अंग्रेजों के साथ किसने की थी? तो किसके साथ हुआ था ट्रीटी ऑफ अलीनगर? तो आप कहेंगे ब्रिटिश और सिराजुद्दौला के साथ। ओके, नेक्स्ट है बक्सर का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? बैटल ऑफ बक्सर कब हुआ था? ये 1764 को हुआ था। नेक्स्ट है तृतीय आंग्लो मैसूर युद्ध के दौरान बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? Who was the governor general of Bengal during the third Anglo Mysore war? तो आप क्या कहेंगे? Second Earl Cornwallis. Okay, 1790 से 1792 तक के बीच में हुआ था थर्ड एंग्लो मैसूर वार। नेक्स्ट है पानीपत की दूसरी लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई थी? पानीपत की जो दूसरी लड़ाई थी ये 1556 में लड़ी गई थी, ठीक है, जिसमें अकबर की सेना ने महाराणा प्रताप की सेना को हराया था। ओके, नहीं, अकबर डिफीटेड हेमू, हेमू को हराया था। नेक्स्ट है वांडीवास का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? ये जो वांडीवास का जो बैटल हुआ था ये किस वर्ष लड़ा गया था? 1760 में लड़ा गया था। नेक्स्ट है बैटल ऑफ खानवा, ये किसके बीच लड़ा गया था? खानवा का युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? बाबर और राणा संगा के बीच लड़ा गया था। 1527 में हुआ था बैटल ऑफ खानवा। नेक्स्ट है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की ओर से प्लासी के युद्ध का नेतृत्व किसने किया था? Who led the battle of Plassey on behalf of the British East India Company? तो आप कहेंगे रॉबर्ट क्लाइव। नेक्स्ट है 1527 में खानवा के युद्ध में राणा संगा को हराने के बाद किसने गाजी की उपाधि धारण की थी? तो किसने गाजी की उपाधि धारण की थी? बाबर ने उपाधि धारण की थी। नेक्स्ट है किसने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की ओर से बक्सर की लड़ाई का नेतृत्व किया था? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की ओर से हेक्टर मुनरो ने नेतृत्व किया था। ओके, नेक्स्ट है प्लासी के युद्ध के बाद बंगाल का नवाब किसे बनाया गया था?
किसे बनाया गया था बंगाल का नवाब? तो आप कहेंगे मीर जाफर को बनाया गया था। ओके, नेक्स्ट है निम्नलिखित के बाद निम्नलिखित के बाद सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म ग्रहण किया। ओके, तो किसके बाद बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिए थे अकबर अशोक ने? तो आप कहेंगे कलिंग का जो वार हुआ था, कलिंगा वार कब हुआ था? 261 बीसी में हुआ था और इसी के बाद जो है अकबर ने बौद्ध धर्म धारण कर लिया। नेक्स्ट है प्लासी का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? प्लासी का युद्ध 1757 को लड़ा गया था। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सी लड़ाई मौलवी अहमदुल्ला शाह ने हेनरी लॉरेंस के अधीन सेना को हराकर लड़ी थी? Okay, which of the following battles did Maulvi Ahmadullah Shah fight defeating the force under the Henry Lawrence? तो आप कहेंगे बैटल ऑफ चिन्हट। ओके, तो चिन्हट का ये युद्ध था। नेक्स्ट है बेडारा की लड़ाई ब्रिटिश सेना और डच सेना के बीच कब लड़ी गई थी? द बैटल ऑफ बेडारा जो है ये ब्रिटिश आर्मी और डच आर्मी के बीच कब हुआ था? 1759 में ये बैटल हुआ था। नेक्स्ट है हाइडेस्पेस के युद्ध में कौन दो कौन से दो राजा लड़े थे? बैटल ऑफ हाइडेस्पेस की बात करें तो ये हुआ था आपका अलेक्जेंडर और पोरस के बीच में, और बैटल ऑफ हाइडेस्पेस कब हुआ था? 326 बीसी में हुआ था। नेक्स्ट है खतौली का युद्ध 1517 में राणा संगा के अधीन मेवाड़ राज्य और डैश के बीच लड़ा गया था। 1517 में जो है खतौली का युद्ध राणा संगा के अधीन मेवाड़ राज्य और किसके बीच लड़ा गया था? इब्राहिम लोदी के बीच। निम्नलिखित में से कौन सा युद्ध सालबाई की संधि के साथ समाप्त हुआ? Which of the following war ended with the treaty of Salbai? तो आप क्या कहेंगे? फर्स्ट मराठा वार। ओके, प्रथम मराठा युद्ध के साथ समाप्त हुआ था। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस वर्ष में जापान ने भारत पर आक्रमण किया जिसके परिणाम स्वरूप इम्फाल की लड़ाई हुई? In which of the following years did Japan invade India resulting the battle of Imphal? तो आप कहेंगे 1944। ओके, 1944 में ये हुआ था। नेक्स्ट है घाघरा का युद्ध कब हुआ था? When did the battle of Ghaghara take place? तो आप कहेंगे 1529 को हुआ था। नेक्स्ट है तालीकोटा का युद्ध कब हुआ था? तालीकोटा के युद्ध की बात करें तो 1565 में हुआ था। भारत चीन सीमा युद्ध कब हुआ था? When did the India China border war take place? तो 1962 में हुआ था। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किसे औरंगजेब ने देवराई के युद्ध में हराया था? Who among the following was defeated by Aurangzeb in the battle of Deorai? तो आप क्या कहेंगे? Dara Shikoh. Okay, battle of Deorai कब हुआ था? 1659 में हुआ था। नेक्स्ट है आ, सारागढ़ी का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? ओके, बैटल ऑफ सारागढ़ी कब हुआ था? 1897 को हुआ था। नेक्स्ट है चंदेरी का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? चंदेरी के युद्ध की बात करें तो 1528 में लड़ा गया था, जिसमें बाबर की जीत हुई। नेक्स्ट है किस युद्ध ने भारत में मुगल प्रभुत्व का अंत किया? Which battle marked the end of Mughal dominance in India? तो वो हो जाएगा third battle of Panipat. Next है करेक्ट, करेक्टली मैच्ड। यहाँ पर आपको बैटल को करेक्टली मैच करना है। Battle of Buxar 1764, battle of Plassey 1757, दोनों करेक्ट है। नेक्स्ट है खरदा की लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई थी? बैटल ऑफ खरदा कब हुआ था? तो आपको याद रखना है कि बैटल ऑफ खरदा जो है ये 1795 को हुआ था। हैदराबाद निजामत और मराठा संघ के बीच 1795 में हुआ था ये बैटल ऑफ खरदा, जिसमें निजाम की हार हुई थी, मराठा की जीत हुई थी। नेक्स्ट है सरहिंद की लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई थी? सरहिंद की लड़ाई जो है ये कब लड़ी गई थी? तो 1555 को लड़ी गई थी। ओके, मुगल अंपायर और सूरी अंपायर के बीच 1555 में लड़ी गई थी और इसी के बाद जो है वापस से जो है हुमायूं गद्दी पर बैठ गया था सरहिंद के युद्ध के बाद, और उसके कुछ ही दिन के बाद जो है पुस्तकालय के सीढ़ी से गिरकर हुमायूं की मृत्यु भी हो गई। तो इस तरीके से हम लोगों ने बैटल से रिलेटेड टॉप 50 एमसीक्यू क्वेश्चन का रिवीजन कर लिया है और मुझे लगता है कि जितने भी क्वेश्चन battles के बन सकते थे वो सारे क्वेश्चंस यहाँ पर कवर कर लिए गए हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।